इमाजिन कीज़े एक ऐसी फेक्टरी जिस फेक्टरी में हेल्दी इंसान ईंटर तो कर रहे हैं लेकिन 3-4 घंटे बाद जो बाहर निकलते हैं वह बन जाते हैं kidney failure patient मतलब factory manufacturing kidney failure patient आप शौक्ड हो जाएंगे जानके कि मैं बात कर रहा हूं आजकल के hospitals की आप किसी भी hospital में जाए ये hospital में किसी वाट में जो common scenario होगा अधितर patients के बैट के उपर इस तरह के saline water लटका होगा patient जाए किसी भीमारी के लिए जाए वो सिद्धत के लिए जाए माइगरेन के लिए जाए स्टमक के लिए जाए vomiting के लिए जाए dehydration के लिए फ्लू के लिए जाए किसी भी भीमारी के लिए क्यों न जाए 80% chances हैं कि doctor उसे saline water तो prescribe करी देगा मानों ऐसे कि saline water ना हो यह अम्रित हो कि जैसे आप इन नसों में दोड़ेगा ना जाने कैसे magically सारी बिमारी अपने आप ही घाएब हो जाएंगी ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार पुजारी मंदिर में आप जाते हैं पुजारी गंगा जल शिरपता है और एक बूंद अगर ह शायद saline water से इनसानियत को कुछ भला होता होगा पहली बार 2018 में trials हुए यह जानने के लिए कि जब saline water हमारे body में दोड़ता है तो उससे क्या फाइदा हो सकते हैं और तब shocking नतीजे सामने निकले कि सिर्फ आधे लीटर saline water से भी इनसान kidney patient जिन्दी की भर के लिए बन सकता है ट्रायल के पूरे नतीजे जानने के लिए आप screen पे देवे link में जाके खुदी पर सकते हैं लेकिन मैं आप का काम आसान कर देता हूं मैं आसान भाषा में समझाता हूं आखिर इसके अंदर क्या है अगर आप पढ़ें इसके अंदर simple पानी है और पानी के साथ है NACL that is sodium chloride 0.9 grams याने की common salt नमक 0.9 gram नमक कितना होता है यह जानने के लिए आप देखिए पूरे दुनिया में जितने भी food item है उसमें सबसे जादा नमक जिसमें होता है वो है laced potato chips और ऐसा laced potato chips का 1 packet या फिर 2, 3, 4 packet, 5 packet या 6 packet या 7 packet या 8 packet, 9 packet या 9 packet अगर 9 packet laced potato chips आप एक बार में खा जाएं तो जितना salt जितना नमक आपके पेट में जाएगा बस उतना ही नमक इस पूरे आधे लीटर के saline water में है याद रखिए जब आप खाते हैं तो वो नमक पेट में जाता है और 90% तो excreti हो जाता है अक्सर और 10% ही blood में खु हुआ है यानि कि सारा का सारा जो नमक है आपके सीधे blood stream में जाएगा इतनी quantity में जब नमक जाता है तो एक बार में क्या होता है swelling बॉडी फुल लगती है यानि कि आपके heart पे दवाव पड़ता है आपका kidney पे जोर पड़ता है kidney के काम करने की जो possibility है उसकी frequency उसकी जो ability है capacity है वो कम होने लगती है और साथ ही में इसमें जो chlorine का content है वो human blood के concentration से लगब 50% जादा है इतने concentration में अगर liquid सीधे blood vessel में जाता है तो वो एक अजीब सी हरकत करता है आपको एक खास nutrient का पता है जिसे कहते है potassium हमारे cells के अंदर जो potassium है वो 98% cells के अंदर होता है और 2% potassium blood में circulate करता ह आप समने अक्सर यह सुना होगा कि potation की मातरा अगर blood में बढ़ जाती है तो kidney का काम करने की capacity कम हो जाते है या kidney के फेल होने के chances बढ़ जाते हैं दरसल जब chlorine इतनी मातरा में blood में सीधे खुलेगा तो chlorine की activity एक है वो यह कि cells के अंदर जो potassium उसको धका देता है और वो potassium छलपत है blood में और जैसी blood में concentration, potation की बढ़ती है तो kidney के fail होने के chances बढ़ जाते हैं और अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो आप सिर्फ kidney patient बनके रहेंगे और अगर किस्मत आपकी खराब रही तो साथ में heart attack भी आ जाएगा, cardiovascular भी हो जाएगा और आप भगवान को प्यारे हो जा करते हैं लेकिन मैं आप से सवाल पूसता हूँ एक छोटा सा quiz हो जाए आपको क्या रपता है डॉक्टर क्यों प्रस्काइब करते हैं in spite of the fact कि ये body को damage करता है to the extent that it can cause kidney failure ये डॉक्टर क्यों प्रस्काइब करते हैं सवाल आपके लिए आपको चार ओप्शन है option a डॉक्टर सोचते होंगे कि पेशन तो आई गया चलो कोई ना कोई लास्तों करना है कुछ समझ नियारा चलो सराइन पर चड़ा जाते है बी अब पेशन को chain से तो बान नहीं सकते तो चलो ये डृट से पेशन को हम एरेस्ट कर लेते हैं ताकि पेशन बीना पैसे दिया भागना जाए c. प्लेसेबर एफेक्ट पेशन को लगता है कि कुछ चड़ रहा है शायद मैं ठीक होई जाओंगा या d. कोई और कारण इन में से जो भी कारण आपको लगता है वो कारण आप कमेंट में जाके लिखिए उन सारे कमेंट को मैं इखट्या करूंगा और मैं बनाऊंगा अगला वीडियो एक चैलेंज डॉक्टर्स के लिए आप में से वो डॉक्टर जो इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं अगर आप उन में से जो सलाइन वोटर प्रेस्काइब करते हैं तो 7th April that is World Health Day में डली प्रेस क्लब में मैं आपसे मिलूँगा उस दिन मेरी बुक की लाउंचिंग है किल्ड बाई ब्लेड डॉनेशन मैं आपको इन्वाइट करता हूं मैं आपको चैलेंज करता हूं कि कोई भी डॉक्टर इस सराइन वोटर का एक भी अगर फाइदा बता दे तो मैं आपको एक लाग रुपे दूँगा और अगर कोई फाइदा नहीं है तो प्लीज आप इस सर्टिविक्शन प्रोग्राम्स हैं आप अपनी नौलेज को अबरेट कर सकते हैं थ्री मॉंट्स एडवांस ट्रेनिंग ऑन मेडिकल नूट्रिशन आप जोइन कीजिए नौलेज बढ़ाएज और आपको पढ़र चलेगा कि 95% बिमारियों के इलाज आपके घर के किचन में ही है अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन प्रोग्राम को समझ सकते हैं जान सकते हैं पार्ट्स प्रेट कर सकते हैं हम मिलेंगे कभी ने कभी दुबारा ओल दे बेस्ट तैंक यू जय हिन इमाजिन कीजिए एक ऐसी फैक्टरी जिस फैक्टरी में हेल्दी इंसान एंटर तो कर रहे हैं लेकिन तीन चार घंटे बाद जो बाहर निकलते हैं वो बन जाते हैं किड्नी फिलियर पिशेंट मतलब फैक्टरी मैनुफेक्ट्रिंग किड्नी फिलियर पिशेंट्स आप श पितन के बैटके उपर इस तरह के Saline Water लड़का होगा पेशेंटाई किसी बीमारी के यह गया माईगरइन के लिए ठमाईजिंस के लिए लिए आए ठ्रब के लिए जाए पुजारी, मंदीर में आफ जाते हैं पुजारी गंटा जल चिड़पता है और एक और अगर हमारे सरपेपर जाये, हमें ऐसा सुन लगता है कि, शायद हमारे सारे फ्राइलम, घाइब हो जाएंगे। और हमारे सारे अर्मान पूरे हो जाएंगे यह जो प्रता है हॉस्पिटल में ही चल रहा है पिछले 1500 साल से इस उमीद के साथ कि शायद सलाइन वाटर से इंसानियत को कुछ भला होता होगा पहली बार 2018 में ट्राइल्स हुए यह जानने के लिए कि जब सलाइन वाटर हमारे बौटी में दोड़ता है तो उससे क्या फाइदा हो सकते हैं और तब शौकिंग नतीजे सामने निकले कि सिर्फ आधे लीटर सलाइन वाटर से भी इंसान किड्नी पेशेंट जिंदेगी भर के लिए बन सकता है ट्रायल के पूरे नतीजे जानने के लिए आप स्क्रीन पे देवे लिंक में जाके खुद ही पढ़ सकते हैं लेकिन मैं आपका काम आसान कर देता हूं मैं आसान भाषा में समझाता हूं आखिर इसके अंदर क्या है अगर आप पढ़ें इसके अंदर सिंपल पानी है और पानी के साथ है NACL that is sodium chloride 0.9 g याने की common salt नमक 0.9 g नमक कितना होता है ये जानने के लिए आप देखिए पूरे दुनिया में जितने भी food item है उसमें सबसे ज़ादा नमक जिसमें होता है वो है Lace potato chips और ऐसा Lace potato chips का 1 packet या फिर 2, 3, 4 packet, 5 packet या 6 packet या 7 packet या 8 packet या फिर 9 packet अगर 9 packet Lace potato chips आप एक बार में खा जाए तो जितना salt जितना नमक आपके पीट में जाएगा बस उतना ही नमक इस पूरे आधे लीटर के saline water में है याद रखिए जब आप खाते हैं तो वो नमक पेट में जाता है और 90% तो एक्सक्रीटी हो जाता अक्सर और 10% ही blood में खुलता है लेकिन इस case में तो वो drip लगा हुआ है यानि कि सारा का सारा जो नमक है आपके सीधे blood stream में जाएगा इतनी quantity में जब नमक जाता है तो एक बार में क्या होता है swelling ये body fully लगती है यानि कि आपके heart पे दवाव पड़ता है आपका kidney पे जोर पड़ता है kidney के काम करने की जो possibility है उसकी जो ability है capacity है वो कम होने लगती है और साथी में इसमें जो chlorine का content है वो human blood के concentration से लगब 50% जादा है इतने concentration में अगर liquid सीधे blood vessel में जाता है तो वो एक अजीब सी हरकत करता है आपको एक खास nutrient का पता है जिसे कहते है potassium हमारे cells के अंदर जो potassium है वो 98% cells के अंदर होता है और 2% potassium blood में succulate करता है आप समने अक्सर ये सुना होगा कि potassium की मात्रा अगर blood में बढ जाती है तो kidney का काम करने की capacity कम हो जाते है या kidney के fail होने की chances बढ़ जाते हैं दर असल जब chlorine इतनी मातरा में blood में सीधे खुलेगा तो chlorine की activity एक है वो ये की cells के अंदर जो potassium उसको धक्का देता है और वो potassium छलपता है blood में और जैसी blood में concentration potassium की बढ़ती है तो kidney के fail होने के chances अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो आप सिर्फ kidney patient बनके रहेंगे और अगर किस्मत आपकी खराब रही तो साथ में heart attack भी आ जाएगा, cardiac arrest भी हो जाएगा और आप भगवान को प्यारे हो जाएगे आप सोच रहे होंगे कि अगर ये इतना खतरनाक liquid है तो doctor prescribe क्यों करते हैं दुनिया में this is the most prescribed medicine, serine water ये बात तो आप doctor से पूछे वो क्यों prescribe करते हैं लेकिन मैं आप से सवाल पूछता हूँ एक चोटा सा quiz हो जाए आपको क्या रबता है doctor क्यों prescribe करते हैं in spite of the fact कि ये body को damage कर करते हैं सवाल आपके लिए आपको चार option है option a doctor सोचते होंगे कि patient आई गया चलो कोई ना कोई लास्तों करना है कुछ समझ नियारा चलो सराइन पर चड़ा देते बी अब patient को chain से तो बान नहीं सकते तो चलो ये drip से patient को हम arrest कर लेते हैं ताकि patient बिना पैसे दिए भागना जा c placeable effect patient को लगता है कि कुछ चड़ रहा है शायद मैं ठीक होई जाओंगा या d कोई और कारण इन में से जो भी कारण आपको लगता है वो कारण अब comment में जाके लिखिए उन सारे comment को मैं इखट्या करूंगा और मैं बनाऊंगा अगला वीडियो एक challenge doctors के लिए आप में से वो doctor जो इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं अगर आप उन में से जो saline water prescribe करते हैं तो 7th April that is World Health Day में Delhi Press Club में मैं आप से मिलूँगा उस दिन मेरी book की launching है killed by blood donation मैं आपको invite करता हूँ मैं आपको challenge करता हूँ कि कोई भी doctor इस saline water का एक भी अगर फाइदा बता दे तो मैं आपको एक लाग रुपे दूँगा और अगर कोई फाइदा नहीं है तो please आप इसको prescribe करना immediately बंद कर दे एक advice viewers के लिए है hospital जाना बंद कर दे ताकि यहा पे nutrition programs है online programs है जिससे आप अपनी knowledge को upgrade कर सकते हैं 3 months advanced training on medical nutrition online training है international recognized है आप join कीजे knowledge बढ़ाये और आपको पढ़र चलेगा कि 95% बिमारियों के इलाज आपके घर के kitchen में ही है अधिक जानकारी के लिए screen thank you jahin